नमस्कार दोस्तों, BK Computer Hindi में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कि अपने हम Android phone से किसी भी अपनी mail ID को मतलब Google account को कैसे remove करते हैं जैसे कभी-कभी आपको जरूरत पर जाती है कि अपने दोस्त की mail ID को अपने phone में login करना या किसी अपने family member की mail ID को अपने phone में login करने के लिए जब हम अपने दोस्त की या किसी family member की mail ID को अपने phone में login कर लेते हैं और जब हमारा काम हो जाता है तो हमारा दोस्त बोलता है कि जो मेरी mail ID उसे अपने phone से remove कर दो तो जब हम remove करने के लिए जाते हैं तो हमें वहाँ पर remove का option नहीं मिलता और हम एदर ओदर खोशते रहते हैं तो आज जान लेते हैं इस वीडियो में कि अपने android phone से हम कैसे किसी भी mail id को remove कर सकते हैं तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले यहां मैं आपको दिखा लेता हूँ यह मेरा gmail है मैं इसको open करता हूँ और यहां पर मैंने कई mail id को इसमें add कर रखा है यहां देखिए यह बहुत सारे mail id यहां पर आप देख सकते हैं 6 mail id को मैंने अपने phone में add कर रखा है अब इन मैंसे माल लो मुझे इस वाली mail id को remove करना है किसी को भी आपको remove करना है तो उसके लिए क्या करना है नीचे आ रहा है यहां add another account ओके यहां से तो आप और भी mail ाइडी को अपने phone में add कर सकते हैं इससे नीचे आ रहा है manage account of this device अब आपको इसके उपर click करना है इसके बाद जाना है आपको यहां पर google यहा रहा है इसके उप से first वाली ID को remove करना है जिस भी email ID को remove करना है तो उसी के उपर हमें click करना है अब इसके बाद आपको नीचे आना है यहां आ रहा है more का option सबसे नीचे आप नहीं देख सकते है more का option यहां पर आपको click करना है अब इसके बाद अब यहां पर हमारी सामने दो options आएंगे नीचे रहा है remove account तो हमें इस Google account को remove करना है इस email ID को तो मैं इसके उपर click कर देता हूं यहां रहा है removing this account will delete all of its message, contact and other data from the phone ओके यह बोल रहा है इस account से related जो भी आपके phone में data है वो सब remove हो जाएगा ओके तो अब मैं यहां से कर देता हूं इसे remove account इसके उपर click करता हूं अब देखिए यह account हमारा remove हो चुका है पहले हमारी यहां पर 6 Google accounts इस phone में add थे अब यहां पर 5 है और मैं आपको इसे एक बार फिर से back करके भी दिखा देता हूं कि जो Google account हमने delete किया है वो delete हुआ है कि नहीं ओके तो यहां आप दोस्तों देख सकते हैं जो account हमने delete किया था वो permanently delete हो चुका ह है हमारे phone से तो दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा हूँ वीडियो अच्छा लगा हो तो एक like कीजिए और चैनल को subscribe कर लिजिए तो कि मैं आपके लिए mobile tricks computer tricks और YouTube tips and tricks की वीडियो इसी तरह लेके आता रहूँगा तो वीडियो वाच करने के लिए बहुत बहुत थन्दवाद